और देखिए इस बीच एक और बड़ी खबर आ रही है, रूसी के ए फिफ्टी टू हेलीकॉप्टर का यूक्रेनी टारगेट पर अटैक। के ए फिफ्टी टू से अटैक का वीडियो भी सामने आया है। यूक्रेन के मिलिट्री टारगेट्स को ध्वस्त किया गया है। रशियन फोर्स के स्पेशल ऑपरेशन में शामिल हुआ K A fifty two attack helicopter. तो देखिए K A fifty two attack helicopter अब बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया जा रहा है। युद्ध और भी विध्वंसक होने जा रहा है, ऐसे आसार नजर आ रहे हैं। ऐसे वक्त में जब लगातार यह कहा जा रहा है कि कहीं यह युद्ध परमाणु युद्ध की शक्ल अख्तियार ना कर ले। K A fifty two helicopters जो कि अटैक हेलीकॉप्टर्स माने जाते हैं, अब रूस की तरफ से बड़े पैमाने पर इनका इस्तेमाल किया गया है। और K A fifty two attack helicopters को इतना घातक क्यों माना जाता है, ये देखिए हम आपको बताते हैं। टैंक, आर्म्ड व्हीकल्स, चॉपर को निशाना बनाने के लिए इसे डिजाइन किया गया है। और एक और बड़ी खासियत जान लीजिए, कई तरह की मिसाइलों से इन्हें लैस किया जा सकता है। ये देखिए तीन सौ किलोमीटर प्रति घंटा तो इनकी स्पीड है। पांच हज़ार पांच सौ मीटर की ऊंचाई पर उड़ सकता है पायलट, और पायलट इजेक्शन सीट वाला यह पहला हेलीकॉप्टर भी है। हर मौसम में काम करने में इसे सक्षम माना जाता है और सर्विलांस के लिए इसे बेहद मुफीद माना जाता है।